नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है Sharad Choudhary और आप सभी का स्वागत है Awareness Tape में। तो दोस्तों, जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पे ये laptop देख सकते हैं जो कि है Acer Predator Helios 300। इसका एग्जैक्ट मॉडल है P H three hundred fifteen hyphen fifty three. Now इस, अ, वीडियो में हम इस laptop के बारे में बात करेंगे। ये बहुत ही एक अमेजिंग laptop है अपने इस प्राइस रेंज में। अगर आप, अ, एक लाख, अ, के अराउंड समवेयर कोई laptop देख रहे हैं तो इससे बढ़िया laptop आपको नहीं मिलने वाला है। इस वीडियो में हम वही बात करेंगे कि ऐसा क्यों है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अ, जैसा कि मैंने बोला कि हमने इसी laptop को क्यों चूज़ किया, तो हम दिखाते हैं कि यार ये बीस्ट आपको इस प्राइस रेंज में क्या ऑफर करता है। तो यहाँ पे आपको जो Processor देखने को मिलता है ना, मैं इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे पहले आ जाता हूँ। ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट। तो यहाँ पे आपको टेंथ जनरेशन का Intel Core i seven ten eight seventy H processor देखने को मिलता है। Now this is an octa core processor, इसमें आठ कोर सोलह थ्रेड हैं। तो यार यहीं से आप इसकी परफॉर्मेंस का जो है अंदाज़ा लगा सकते हैं। टू पॉइंट टू गीगाहर्ट्ज़ की इसकी बेस क्लॉक है और फाइव गीगाहर्ट्ज़ की इसकी बूस्ट क्लॉक है। तो यार मतलब Processor के लिहाज से बहुत ही अच्छा Processor है गाइज। आठ कोर से ही आप थोड़ा मतलब Processor के दम का जो है पता लग जाता है यार। Windows 10 Home 64-bit आपको देखने को मिल जाती है। और जो अगला सबसे तगड़ा फीचर है इसमें, इसके दो फीचर्स हैं जिस, जिसने मुझे सबसे ज़्यादा इस laptop की तरफ अट्रैक्ट किया। पहला तो Processor हो गया जैसे मैंने आपको बता दिया। दूसरा है Nvidia GeForce RTX 3060 with six G B of dedicated G D D R six B RAM. 3060 graphic card यार एक लाख तक के laptop के बजट में पॉसिबल ही नहीं है। आप सारी वेबसाइट्स, अ, छान मार लेना, जहां भी आपको मिल जाए तो मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना, एटलीस्ट मेरे को तो नहीं मिला। ना यहाँ पे ये RTX के कार्ड्स की सेकंड जनरेशन है और यहाँ पे आपको यार ये 3060 जो है अपने प्रीडिसेसर, प्रीडिसेसर जो है RTX 2060 उससे ऑलमोस्ट ट्वेंटी, अ, परसेंट फास्टर है। तो यहाँ पे यार, यार Graphics की भी आप, अ, परफॉर्मेंस का जो है अंदाज़ा लगा सकते हैं। जो लोग गेम करते हैं full H D gaming, ultra F, ultra graphics पे, और मेरे ख्याल से सत्तर अस्सी एफ पी एस में भी नाइन्टी, किसी किसी गेम में नाइन्टी एफ पी एस तक भी जा सकते हैं। और आप इसमें टू के गेमिंग भी कर सकते हैं आराम से, चालीस से पचास फ्रेम से कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। वीडियो एडिटर्स के लिए बहुत ही अच्छा laptop है क्योंकि इसमें इसका जो कोर, इसकी जो कोर चीज़ें कही जाती है ना कि एक Processor हो गया और रैम, अ, जो सॉरी, अ, इसकी Graphics हो गए, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है गाइस। तो बहुत ही अमेजिंग परफॉर्मेंस डिलीवर करने वाला है। अब आ जाते हैं इसके, अ, रैम की तरफ। तो यहाँ पे आपको sixteen gigabytes of D D, D D D R four RAM मिल जाती है, जो कि अभी रैम का लेटेस्ट, अ, स्टैंडर्ड है, जिसको आप अपग्रेड कर सकते हैं thirty two gigabytes of, uh, RAM. तो यहाँ पे आपको दो, अ, जो है इसमें पोर्ट मिल जाएंगे। तो एक पोर्ट में तो सोलह गीगाबाइट वाली रैम लगी हुई है, एक पोर्ट खाली रहेगा तो उसमें आप सोलह गीगाबाइट की रैम और लगा सकते हैं। ना यहाँ पे एफ एस बी इन्होंने मेंशन नहीं कर रखी है, लेकिन नॉर्मली जितने भी हमने इस तरह के लैपटॉप्स देखे हैं इनकी जो एफ एस बी रहती है वो थोड़ी कम रहती है, which is two thousand six hundred and sixty six megahertz. मगर आप यार ये जो एफ एस बी हमारी होती है ना, ये इतना इफेक्ट नहीं डालती है, मतलब इफेक्ट डालती है ऑब्वियसली, बट इतना नहीं कि यार आपको इसको मतलब इतना फर्क देखने को मिले। Still the RAM is pretty good, decent है यार इस प्राइस में। इससे बढ़िया मेरे को नहीं लगता कि सोलह जी बी से रैम आपको ज़्यादा की ज़रूरत पड़ने वाली है। किसी किसी वीडियो एडिटर्स को अगर फिर भी लगे तो यार वो फ्यूचर में जाके इसको अपग्रेड कर सकते हैं। थर्टी टू गीगाबाइट्स और थर्टी टू गीगाबाइट्स तो are will be a very good RAM for any laptop guys. One terabyte की आपको इसमें वन टेराबाइट एस एस डी लिख रखी है, ओके ये यहाँ पे गलत है, तो हम यहाँ पे आ जाते हैं, पता नहीं इन्होंने क्या कर रखा है। आपको इसमें वन टेराबाइट की हार्ड डिस्क मिलती है और दो सौ छप्पन जी बी की जो है एस एस डी देखने को मिल जाती है। और इसकी जो हार्ड डिस्क है वो टू टेराबाइट्स तक आप इसको एक्सपैंड कर सकते हैं। और जो एस एस डी आपको देखने को मिलती है वो N V M E S S D देखने को मिलती है, नॉर्मल एस एस डी नहीं है। तो एस एस डी की तरफ से भी आपको बेस्ट परफॉर्मेंस डिलीवर होने वाली है, विच इज़ प्रीटी अमेजिंग। और स्पेक्स की बात करें, ओह सॉरी ना, यहाँ पे एक और इसका किलर फीचर है जो कि वाईफाई। वाईफाई तो हर laptop में होता है, तो इसमें ऐसा खास क्या है? खास ये है कि इसमें वाईफाई सिक्स मिलता है आपको। अभी तक जो आप ज़्यादातर जो आप लैप, लोग laptop चला रहे होगे उसमें जो वाईफाई स्टैंडर्ड मिलता है वो वाईफाई फाइव आप यूज़ कर रहे होगे। WiFi six is the latest standard जो कि ट्वेंटी से थर्टी परसेंट फास्टर है वाईफाई फाइव से। इसकी लेटेंसी, इसकी स्पीड, इसकी स्टेबिलिटी सारी वाईफाई से बहुत ही ज़्यादा अच्छी हैं। और यहाँ पे आप वायरलेस लैन की स्टैंडर्ड भी देख सकते हैं, I triple E eight zero two point eleven A B G N plus A C plus A X, amazing. Bluetooth की बात करें तो यह ब्लूटूथ है इसमें, ब्लूटूथ का स्टैंडर्ड है 5.1, तो वर्जन है 5.1 which is pretty amazing. Again webcam जो है इसमें आपको मिल जाता है जो कि है full H D, sorry H D webcam, not full H D, twelve eighty by seven twenty resolution. तो वेबकैम से मैं कुछ खासा इतना इम्प्रेस नहीं हूँ। लो जो ज़्यादातर laptop कंपनीज है वेबकैम पे इतना ध्यान नहीं देती हैं, I do not know why, because अभी जो सिचुएशन चल रही है, लोग वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं, तो I guess कम से कम यार उन्हें एक फुल एच डी का वेबकैम तो डाल ही देना चाहिए, क्योंकि यार अभी मीटिंग्स वगैरह ये सब वगैरह और ये जो सिचुएशन चल रही है, ऑब्वियसली सारे के सारे लोग जो है, मोस्ट ऑफ द जो लोग हैं वो मीटिंग्स कर रहे हैं, तो I guess इसकी तरफ भी इन्हें वेबकैम की तरफ की तरफ भी थोड़ा ध्यान देना चाहिए। दो ये super high dynamic range support करता है, तो I am I hope कि it will deliver what it says. H D M I port, इसमें आपको एक H D M I port देखने को मिल जाता है। यू एस बी पोर्ट्स की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको दो U S B three point two gen one port और एक U S B type C port देखने को मिल जाता है, एक U S B three point two gen two port with power off charging, और यहाँ पे आपको एक ईथरनेट पोर्ट देखने को मिल जाता है। मल्टी जेस्चर टच पैड देखने को आपको यहाँ पे मिल जाता है। कीबोर्ड आपको देखने को मिल जाता है। कीबोर्ड यहाँ पे बहुत ही अच्छा है गाइज। अगर मैं ऊपर जाके आपको इमेजेस में दिखाऊं तो ये आर जी बी बैकलाइट कीबोर्ड है, आप यहाँ से देख सकते हैं।
तो मैं आपको और क्लियर दिखा देता हूँ, ऐसा आपको कुछ कीबोर्ड दिखने वाला है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपार्टमेंट इन्होंने डिवाइड कर रखे हैं, लाइक ये वाला जो सेक्शन है इसकी मतलब येलो में जल रहा है, ये वाला थोड़ा पिंक है, ये वाला थोड़ा हल्का ब्लू है, ये ग्रीन है। तो यार बहुत ही ज़्यादा मतलब अमेजिंग, मतलब कीबोर्ड के साथ भी जिन्होंने आरजीबी लाइटिंग के साथ भी काफ़ी अमेजिंग थिंग कर रखी है, काफ़ी कूल लगने वाला है जब लाइट्स वगैरह ऑन नहीं होंगी तो काफ़ी कूल ये कीबोर्ड आपका जो है लिट अप होगा। और यहाँ पे आपको एक टर्बो की भी देखने को मिल जाती है, यहाँ पे ये जो आप देख सकते हैं। बस इसका टर्बो का मतलब वही कि आप इसको जैसी टर्बो की, की को दबाएंगे तो ये अपनी मैक्स स्पीड आपको प्रोवाइड करेगा। या चाहे आप वीडियो एडिटिंग कर रहे हो, चाहे आप गेमिंग कर रहे हो, ये टर्बो मोड पे चलेगा और अपनी पावर जो है Unleash कर देगा। और यहाँ पे आप इसको बैक साइड से देख सकते हैं, यहाँ पे आपका ये चार्जिंग पोर्ट देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे पीछे की तरफ आपको दो हीट सिंक देखने को मिल जाते हैं और लेफ्ट हैंड तरफ, लेफ्ट हैंड साइड आपको एक हीट सिंक और राइट हैंड साइड एक, तो टोटल चार हीट सिंक आपको देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पे इन्होंने थोड़ा इसके लिए, इसको पता नहीं क्या बोलेंगे, थोड़ा सा इन्होंने क्लैम्प क्लिप भी लगा रखी है, जिसकी वजह से ये laptop हल्का सा जो है उठा रहेगा पीछे की तरफ से, तो आ, मतलब वही अपनी डिस्प्ले साइड से, जिसकी वजह से क्या होगा, इसका जो एयर वेंटिलेशन है ना नीचे की साइड से, वो भी काफ़ी अच्छा रहने वाला है। तो ये चीज़ भी काफ़ी अच्छी है और दिखने में भी यार ये काफ़ी कूल लगता है। ऐसा नहीं है कि बस इन्होंने डिज़ाइन पे भी ध्यान नहीं दिया है, of course they worked very well on this laptop I must say. और इस प्राइस रेंज में तो यार मुझे नहीं लगता कि इससे बेटर laptop आपको जो है कोई मिल सकता है। और इसका जो वज़न है वो अराउंड 2.3 किलोग्राम्स का है, ढाई किलो से हल्का सा कम रह जाता है। ऑब्वियसली यार इतने भारी भरकम इसमें जो है Specifications आपको देखने को मिल जाते हैं, तो ऑब्वियसली इसका थोड़ा बहुत भारी होना तो लाजमी है। और इसका जो चार्जिंग अडेप्टर है उसकी पावर रिक्वायरमेंट, मतलब जो पावर लेगा अराउंड 230 वाट के अराउंड है। ऑब्वियसली इतनी भारी भरकम मशीन को पावर देना, आपके ग्राफिक कार्ड इतना हाई है, 8 कोर्स का आपका Processor है, तो यार इन चीज़ों को पावर देने के लिए एक जो इसका एसी अडेप्टर है वो भी काफ़ी अच्छा खासा रहने वाला है। और इन्होंने अभी इसकी बैटरी की बात करें तो इन्होंने इसमें एक लिथियम आयन बैटरी लगा रखी है। I don't know कि वो कितने एम ए एच की है, बट यहाँ पे अप टू चार सेल की बैटरी है वो, अप टू सात आवर्स का ये बैटरी बैकअप दे रहे हैं। बट ये पता नहीं किस हिसाब से ये इसको टेस्ट करते हैं। I won't say कि ये सात घंटे दे पाएगा, बट I guess चार घंटे तो दे ही देने चाहिए जब आप गेमिंग नहीं कर रहे हैं। ऑब्वियसली जब आप गेमिंग कर रहे हैं तो बैटरी मोड की अगर हम बात करें तो I guess दो घंटा टॉप दे दे तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि गेमिंग पे आपको पता ही है यार फुल पोटेंशियल यूज़ होता है, या आप वीडियो एडिटिंग या रेंडरिंग कर रहे हैं तो उस पर laptop का फुल पोटेंशियल यूज़ होता है। तो uh, ये पता नहीं ये किस हिसाब से कैलकुलेट करते हैं, मुझे आज तक समझ में नहीं आया। अगर ये सात घंटे दे देता है ना भाई तो इससे बढ़िया तो laptop है ही नहीं, मतलब इससे बढ़िया वैसे भी laptop नहीं है, लेकिन अगर चार्जिंग के बेस पे मैं बात करूँ, बैटरी के बेस पे, तो उसकी बात कर रहा था। तो यहाँ पे I guess, uh, pretty much मैंने सब कुछ कवर कर ही लिया है। यहाँ पे आपको बिल्ट इन डुअल माइक्रोफोन्स मिल जाते हैं, स्पीकर्स और, uh, डिस्प्ले टाइप यहाँ मैं बताना भूल गया, सॉरी। स्क्रीन साइज इसका 15.6 इंचेस है, फुल एच डी डिस्प्ले है, full H D L E D backlit I P S comfy view display है जो इसका पैनल है। 300 निट्स की ब्राइटनेस है इसकी, 72% N T S C colour gamut. ये जो एन टी एस सी वाली चीज़ है ये अपने जो ग्राफिक डिज़ाइनर्स हैं ना भाई बंधु, वो ज़्यादा समझते हैं। आ, मेरे को भी इतना आ, इसमें डिटेल में घुसना नहीं आता, लेकिन वही है, वो जितना नंबर बेहतर ज़्यादा रहता है वो उतना बेटर रहता है, इतना मेरे को पता है। तो प्रीटी मच ये है। और इसका जो रिफ्रेश रेट है वो 144 हर्ट्ज है, तो काफ़ी स्मूथ आपको न, जो नेविगेशन है वो काफ़ी स्मूथ रहने वाला है, काफ़ी फास्ट रिस्पॉन्सिव रहने वाली है डिस्प्ले भी। और 1 ईयर ऑन साइट वारंटी देखने को मिल जाती है। तो प्रीटी मच ये था गाइज ऑन एंड ऑल, यार काफ़ी ही अच्छा laptop है। अब इसके प्राइस सेगमेंट की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे 1,06,990 का है। अगर आप इस पे एच डी एफ सी का कार्ड यूज़ करते हैं, क्रेडिट या डेबिट, तो आपको 1250 रुपये जो आप यहाँ पे देख सकते हैं इसका डिस्काउंट मिल जाएगा और आपको 500 रुपये का डिस्काउंट और मिल जाएगा। तो अगर मैं डिस्काउंट की बात करूँ तो 1,06,990 माइनस 1250 और माइनस 500 रुपये, तो 1,05,240 रुपये तक का ये laptop आपको पड़ जाएगा अगर आपके पास H D F C debit या क्रेडिट कार्ड है। तो गाइज 1,05,240 रुपये में क्या ये laptop बुरा है? भाई देखो, मेरे को तो नहीं लगता, मेरे को तो बहुत ही अच्छा laptop लगता है। इसी वजह से मैंने इस पे वीडियो भी बनाने का सोचा। मैंने कहा आपको बता देता हूँ, अभी सेल चल रही है। वैसे जो इसका एक्चुअल प्राइस है वो करीब, अ, समवेयर अराउंड एक तीस या एक चालीस के अराउंड है और अभी ये सेल पे चल रहा है। और हाँ, आपको 100 सुपर कॉइन्स भी मिल जाएंगे अगर आपका फ्लिपकार्ट पे अकाउंट है तो, या अगर आपके पास सुपर कॉइन्स ऑलरेडी हैं तो आपको थोड़ा बहुत हल्का फुल्का सा डिस्काउंट और मिल जाएगा, सुपर कॉइन्स उसमें से डिडक्ट हो जाएंगे जितने के भी होंगे, I don't know. तो ये था, uh, pretty much it about this laptop. और यहाँ मेरे फ्रेंड ने ये जो laptop है वो ऑर्डर कर दिया है and, uh, he is going to receive it pretty soon. So जैसे ही वो laptop आता है, uh, he won't be able to come to my place, so unboxing video वो मेरे को बना के दे देगा and I'll be putting my voice into it. So सीधा सीधा है गाइज, तो मेरे को गालियाँ वालियाँ मत देना प्लीज़। <laughs> जैसे कि लास्ट टाइम हमने एम एस आई का एक laptop था, uh, जी एफ सिक्सटी फाइव था या नाइन एस ई एक्स आर करके, उस पर जो हमने वीडियो बनाई थी तो उस पर लोगों ने बहुत कमेंट्स किए थे कि यार क्या बकवास वीडियो है, ये है वो है। बट यार, uh, I guess, uh, उस टाइम भी, वो पिछले साल की बात है जब कोरोना चल रहा था, तो यार आपको भी I guess, uh, उन यूज़र्स को एटलीस्ट इतना समझना चाहिए कि यार मैं कम से कम आपको ये laptop एक्चुअल में कम से कम दिखा तो पाया, जैसे भी मेरे फ्रेंड ने भी उतने एफर्ट्स लगा के उसने वीडियो बनाई। तो यार I guess इतना सब थोड़ा बहुत यार लोगों को समझना चाहिए। लेकिन ठीक है, जो क्रिटिक्स हैं वो हमेशा क्रिटिक्स ही रहने वाले हैं for, uh, some X Y Z reasons.
Let's not mind that. So ये प्रीटी मच इट था। तो uh, इसकी जो अनबॉक्सिंग वीडियो है वो इसके नेक्स्ट वीडियो में आएगी, जिसमें मेरा वॉइस ओवर होगा और मेरा फ्रेंड जो है अनबॉक्स करके दिखा रहा होगा। तो जैसा कि मैं यार ऑन प्रीटी मच ऑनेस्ट ही रहता हूँ अपने हर वीडियो के बारे में, तो जो भी ऐसी वीडियो होती है ना जो मतलब मेरे फ्रेंड मेरे को शूट करके दे देते हैं, ऑब्वियसली मुझे बहुत बड़ा एहसान करते हैं वो, क्योंकि ऑब्वियसली उन्हें तो अपना प्रोडक्ट खोल के जल्दी से यूटिलाइज ही करना होता है, बट स्टिल वो मेरे लिए इतना सोच लेते हैं कि भैया अगले बंदे का चैनल है तो इसको भी थोड़ा मतलब प्रमो, इसको थोड़ा हेल्प करी जाए, और वो काफ़ी हेल्प करते हैं, तो फ्रेंड्स होते इसलिए हैं। ऑलराइट, सो ये थी प्रीटी मच द वीडियो. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो यार लाइक बटन दबा देना, नहीं अच्छी लगी हो तो डिसलाइक बटन भी दबा देना, कोई दिक्कत नहीं है। ऑब्वियसली सबका फीडबैक जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। और uh, हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। जिस भी, जिसको भी कंटेंट पसंद आया हो, पीसी रिलेटेड कंटेंट इस पे आपको इस चैनल पे सबसे ज़्यादा मिलेगा, तो देखिए चैनल अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर दीजिए और लोगों को भी बोलिए सब्सक्राइब कर दें, ताकि हम आप तक अपने ये जो कूल वीडियोज़ हैं ये भेज पाएँ, टेक अपडेट्स और everything on the technology. And बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस वीडियो को देखने के लिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।